नमस्कार दोस्तों, LuvKush Creations में आपका स्वागत है। आज मैं आपको माता शैलपुत्री जी की कहानी सुनाने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। माता शैलपुत्री का जन्म हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं में हुआ था। वे देवी पार्वती का अवतार हैं और उनकी उपासना विशेष रूप से नवरात्रि में की जाती है। माता शैलपुत्री को शक्ति और साहस की देवी माना जाता है। कहानी के अनुसार जब माता पार्वती ने भगवान शिव से विवाह करने का निश्चय किया, तब उन्होंने कठोर तप किया। माता पार्वती ने हिमालय के पर्वतों में जाकर ध्यान करना प्रारंभ किया। उन्होंने संकल्प लिया कि वे केवल शिव को ही अपने पति के रूप में स्वीकारेंगी। इस तप से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें दर्शन दिए। एक दिन पार्वती ने देखा कि एक बड़ा बाघ उनकी तपस्या के स्थान पर आ गया। उस बाघ ने उन्हें डराने की कोशिश की, लेकिन पार्वती ने अपने भीतर की शक्ति को पहचाना और उसे अपने साहस से भगा दिया। इस घटना ने उनके भीतर की दिव्यता को और प्रकट किया। जब पार्वती का तप सिद्ध हुआ, तब भगवान शिव ने उन्हें स्वीकार किया। उनके विवाह के बाद माता शैलपुत्री ने सृष्टि के कल्याण के लिए अनेक कार्य किए। उन्हें शक्ति, साहस और विनम्रता की प्रतीक माना जाता है। लोग उनकी आराधना करते हैं ताकि उन्हें भी उनके समान शक्ति और साहस प्राप्त हो सके। आज भी नवरात्रि के दौरान श्रद्धालु माता शैलपुत्री की पूजा करते हैं और उनसे आशीर्वाद मांगते हैं। उनका नाम लेते ही भक्तों के मन में विश्वास और आशा का संचार होता है। माता शैलपुत्री का संदेश है कि अगर मन में दृढ़ संकल्प हो तो किसी भी बाधा को पार किया जा सकता है। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।